हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं हूं प्रकाश। BIS bureau of Indian standard की Notification रिलीज हो चुकी है। Notification के रिगार्डिंग मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है और अलग अलग जो पोस्ट निकली हुई है उसकी क्या JOB PROFILE रहती है उसके रिगार्डिंग में मैंने वीडियो बनाई हुई है। दोनों ही वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाके चेक कर सकते हो। BIS की Notification से रिलेटेड बहुत सारे कैंडिडेट्स का सवाल है, तो जितने भी सवाल है सबके जवाब मैं इस वीडियो में आपको दूंगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपकी जो भी क्वेरी रहेगी, जो भी क्वेश्चन रहेगी, सबके आंसर आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर देना, ताकि मेरी सारी वीडियोस की Notification आपको टाइमली मिलती रहे। BIS की Notification में इन्होंने एजुकेशनल क्राइटेरिया में मेंशन किया हुआ है NSQF level के बारे में। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का इससे रिलेटेड सवाल है कि क्या अप्लाई करने के लिए NSQF level की कोई सर्टिफिकेट चाहिए। तो देखिए, अप्लाई करने के लिए कोई भी किसी भी तरह की कंप्यूटर सर्टिफिकेट या फिर NSQF level के सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है किसी भी स्ट्रीम में, अगर आपने बी बीटेक किया हुआ है किसी भी स्ट्रीम में, तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। बस आपको एक कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट यानी कि सीपीटी देना होगा और उसके रिगार्डिंग इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि NSQF level 5 या लेवल 6 जहां जो भी मेंशनड है तो उस लेवल के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। एंड ये जो एग्जाम होगा यानी कि जो टेस्ट होगा कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा, यानी कि फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें ये मैटर नहीं करेगा, इसके मार्क्स मैटर नहीं करेंगे। तो उसके उसके लिए तैयारी कैसे करना है, प्रिपरेशन कैसे करना है, उसके रिगार्डिंग मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। और अगर बात करें Notification के बारे में तो देखिए 2020 में जो Notification आई थी उसमें इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया था कि आपको जो सर्टिफिकेट है NSQF level की वो आपको अपलोड करना होगा एंड आपके पास सर्टिफिकेट रहनी चाहिए। लेकिन ऐसा कुछ भी 2022 वाले Notification में मेंशन नहीं है। तो ये क्लियर है कि आपको कोई भी सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। दूसरी बात यह है कि अभी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तो स्टार्ट हो चुकी है, जब आप अप्लाई करोगे तो इस तरह की कोई भी रिक्वायरमेंट वहां आपको नहीं दिखेगी। यानी कि अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो ग्रेजुएशन के मार्क्स पूछे जाएंगे बस, और आपका फॉर्म आप फिल कर सकते हो। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने पूछा है कि क्या एक से ज्यादा पोस्ट के लिए यानी कि मल्टीपल पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो देखिए Notification में कहीं भी ऐसा मेंशन नहीं है कि आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो इसका मतलब ये है कि आप जितने भी पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो उन सब पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स को यह भी कंफ्यूजन है कि अगर मैंने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो मैं किस किस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हूँ। तो देखिए, अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, सिंपल ग्रेजुएशन भी आपने किया हुआ है, किसी भी स्ट्रीम में आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, तो आप assistant section officer and senior secretariat assistant के पोस्ट में के लिए अप्लाई कर सकते हो। अलग से कोई एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट यहाँ नहीं है। और अगर बात करें कि अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, इसी के साथ आपको अगर शॉर्ट हैंड की नॉलेज है तो फिर आप पर्सनल असिस्टेंट एंड स्टेनोग्राफर के पोस्ट में अप्लाई कर सकते हो। और एक और पोस्ट है हॉर्टिकल्चर सुपरवाइजर, इसमें मैट्रिक पास मांगा गया है, यानी कि अगर आपने टेंथ पास किया हुआ है, ट्वेल्थ पास किया हुआ है, या अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर बात करें फाइनल ईयर के कैंडिडेट्स के लिए तो यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो आपके पास नाइन्थ मई 2022 के पहले तक होनी चाहिए। यानी कि अगर आप अभी सपोज फाइनल ईयर में हो, आपके एग्जाम्स वगैरह हो चुके हैं, लेकिन आपके पास नाइन्थ मई के पहले तक अगर सर्टिफिकेट आपकी आ जाती है, आपकी फाइनल एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन है उसकी आपको प्रूफ आ जाती है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। BIS की एग्जाम कौन कंडक्ट कराने वाला है और एग्जाम का पैटर्न कैसा रहने वाला है, यानी कि एसएससी के जैसा रहेगा या फिर बैंकिंग एग्जाम्स के जैसा रहेगा। तो BIS की एग्जाम आईबीपीएस कंडक्ट करवाने वाली है और एग्जाम का पैटर्न आपको देखने को मिलेगा जैसा आपने ESIC UDC के एग्जाम में देखा होगा कि जीए सेक्शन जो था वो एसएससी पैटर्न पे पूछा गया था, लेकिन जो बाकी सेक्शंस है क्वांट, रीजनिंग एंड इंग्लिश, ये बैंकिंग पैटर्न पे पूछे गए थे। तो ऐसा ही आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, यानी कि जो एसएससी का जो क्वेश्चन जैसे पूछे जाते हैं जीके में, उस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, जनरल अवेयरनेस सेक्शन के लिए आपको करंट अफेयर्स की प्रिपरेशन करनी है, इसके साथ साथ आपको स्टैटिक जीके की प्रिपरेशन करनी है। स्टैटिक जीके में, में आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी एंड पॉलिटी के क्वेश्चंस के ऊपर भी थोड़ा ध्यान देना है, उसकी भी प्रिपरेशन आपको करनी है। अब अगर बात करें कि कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट या स्किल टेस्ट कब होगा, तो जब आपका ऑनलाइन एग्जाम हो जाएगा, जब उसकी रिजल्ट आ जाएगी, उसके बाद फिर आपको कॉल किया जाएगा सीपीटी के लिए एंड स्किल टेस्ट के लिए। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स का ये भी सवाल है कि सिलेक्शन के बाद जॉब लोकेशन क्या रहेगी और पोस्टिंग कहाँ होगी। तो BIS की हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इसके अलावा अलग-अलग इसके रीजनल एंड ब्रांच ऑफिसेज हैं, तो वहाँ आपकी पोस्टिंग कहीं भी हो सकती है, यानी कि ऑल ओवर इंडिया में आपकी पोस्टिंग कहीं भी हो सकती है। और अगर बात करें लैब असिस्टेंट के पोस्ट के लिए, तो आपकी पोस्टिंग जो डिफरेंट BIS के रीजनल एंड ब्रांच लैब्स हैं वहाँ आपकी पोस्टिंग हो सकती है। बहुत सारे कैंडिडेट्स इस बात को लेकर कंफ्यूज्ड है कि इसमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि पिछले 2-3 रिक्रूटमेंट कैंसिल हो चुके हैं। तो देखिए, इसके रिगार्डिंग मैं यही कहूँगा कि अभी इन्होंने अगर फ्रेश रिक्रूटमेंट निकाली है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि जो प्रोसेस है ये कंप्लीट होगा। रिक्रूटमेंट इन्हों, इनको लेना है तभी इन्होंने फिर से निकाला है नोटिफिकेशन। और जो प्रोसेस है, जो एग्जाम का के लिए जो दिया गया है, ये आईबीपीएस को पूरा हैंडल करने के लिए दिया गया। तो आईबीपीएस आपको पता है कि टाइमली एग्जाम वगैरह कंडक्ट कराती है, रिजल्ट वगैरह टाइमली निकालती है। तो पूरा जो प्रोसेस होने वाला है ये काफ़ी फास्ट वे में होने वाला है एंड प्रॉपर वे में होने वाला है। तो ये एक चीज़ है। तो आपको देखिए, और ऐसे भी जो एग्जाम होने वाला है इसमें बैंकिंग पैटर्न पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, थोड़ा एसएससी पैटर्न रहेगा, लेकिन मैक्सिमम जो क्वेश्चंस रहेंगे वो बैंकिंग पैटर्न के रहेंगे। और आप ऑलरेडी बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी करें तो आपको अलग से कुछ नहीं करना होगा, आपको बस प्रिपेयर करना है, अच्छे से तैयारी करनी है, प्रिपरेशन करनी है। और एक चीज़ और है कि इसके रिगार्डिंग मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, कंप्लीट स्ट्रेटजी भी बना दूंगा कि कैसे आपको प्रिपरेशन करना है, किस किस सेक्शन को आपको कैसे कवर करना है। लेकिन अभी के लिए आपको इस वीडियो से रिलेटेड या इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। Thank you.